यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
Omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हर इंसान चाहता है कि हम जैसा सोचें वैसा हो जाए, परंतु इसके लिए चाहिए एक शक्तिशाली सोच या कहें एक शक्तिशाली मन। परंतु कोई ना कोई कारण मन को विचलित कर देता है और हम जो चाहते हैं वो कर नहीं पाते। कैसे अपने मन को सदा विजयी बनाएं, कैसे स्वयं को सर्वशक्तियों से संपन्न बनाएं, आज इसी विधि को हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे। और इसके स्पष्टीकरण के लिए हमेशा की तरह हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
Omshanti.
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 31 अक्टूबर 71 के महावाक्यों के बारे में, जिसका टॉपिक है अनुभव की विल-पावर द्वारा माया की पावर का सामना। भाई साहब, परमात्मा कहते हैं कि रूहानी ड्रिल जानते हो, जैसे शारीरिक ड्रिल के अभ्यासी एक सेकंड में जहां और जैसे अपने शरीर को मोड़ने चाहें वहां मोड़ सकते हैं, ऐसे रूहानी ड्रिल करने के अभ्यासी एक सेकंड में बुद्धि को जहां चाहो जब चाहो उसी स्टेज पर उसी परसेंटेज से स्थित कर सकते हो। ऐसे एवर रेडी रूहानी मिलिट्री बने हो।
आत्मा को शक्तिशाली बनाने के लिए इस रूहानी ड्रिल की बहुत आवश्यकता है।
जी।
जैसे शरीर एक्सरसाइज से, ड्रिल से शक्तिशाली बनता है, ऐसे ही आत्मा सशक्त बने, शक्तिशाली बने, उसके लिए मन और बुद्धि पर पूरा कंट्रोल चाहिए।
जी। जी।
एक सेकंड में इस शरीर से डिटैच होने का अभ्यास, अभी अभी साकारी, अभी अभी आकारी, अभी अभी निराकारी, ये है हमारी ड्रिल। जितना हम प्रैक्टिस करते जाते हैं आत्म अभिमानी स्थिति में रहने की, देहभान को हम भूलते हैं, उतना ये ड्रिल बहुत सहज हो जाती है।
जी।
और ये ड्रिल जैसे मिलिट्री के अंदर ड्रिल कराई जाती है तो आर्डर के प्रमाण एक साथ पैर उठाना, एक साथ पैर रखना, आवाज़ भी एक साथ सबके निकलनी चाहिए।
ऐसे ही ये रूहानी ड्रिल के अंदर अगर हमारा मार्शल परमात्मा आर्डर करता है एक सेकंड में इस देह से डिटैच हो जाओ, तो मन और बुद्धि भटके नहीं, स्थिर हो जाए और उसी स्थिति को हम प्राप्त कर लें। जो संकल्प दिया जाए उसी संकल्प में स्थित हो जाए। तो ये ड्रिल अगर हम बार बार करते हैं इस शरीर से न्यारा बनने की, अपने आत्मिक स्वरूप में स्थित होने की, तो जो व्यर्थ संकल्पों में मन बह जाता है, इधर उधर भटक जाता है, वो बच जाएगा, मन शक्तिशाली बन जाएगा।
भाई साहब, परमात्मा कहते हैं कि अभी अभी ऑर्डर हो, अपने संपूर्ण निराकारी, निरहंकारी, निर्विकारी स्टेज पर स्थित हो जाओ। तो क्या स्थित हो सकते हो? वह साकार शरीर, साकार सृष्टि व विकारी संकल्प न चाहते हुए भी अपनी तरफ आकर्षित करेंगे। इस देह की आकर्षण से परे एक सेकंड में हो सकते हो। हार और जीत का आधार एक सेकंड होता है, तो एक सेकंड की बाजी जीत सकते हो। ऐसे विजयी अपने को समझते हो।
इसके लिए बहुत समय का अभ्यास चाहिए। कोई आज योग अभ्यास सीख रहा है और कहे कि एक सेकंड में अपने मन बुद्धि को एकाग्र कर लूं, जब तक उसने आत्म अभिमानी स्टेज का कर्म में अभ्यास नहीं किया है, इस देह से न्यारा बनने का अभ्यास नहीं किया है, तब तक सेकंड में अपने आप को कंट्रोल कर लेना, सब संकल्पों को शांत कर लेना, ये मेहनत का काम है।
हम्म।
इसके लिए रोज का कुछ समय अभ्यास करना चाहिए। दस मिनट, पंद्रह मिनट इस शरीर से डिटैच होने का अभ्यास, अपने आत्मिक स्वरूप में स्थित होने का अभ्यास अगर हम करते हैं तो आर्डर के प्रमाण हमारा संकल्प इस शरीर की दुनिया से पार जा सकता है। तो पहला अभ्यास निराकारी स्थिति का, फिर जो भी कर्म क्षेत्र पर कर्म करें उसका अहंकार ना आए, निरहंकारी स्थिति का, और संपूर्ण निर्विकारी स्टेज जो आत्मा की पवित्र स्टेज है, उस स्टेज में, उस स्वरूप में आत्मा स्थित हो जाए, उसके लिए बहुत काल का अभ्यास चाहिए, क्योंकि देह अभिमान में आने का अभ्यास बहुत समय से है।
हम्म।
ऐसे ही जब हम बहुत काल तक अभ्यास करते रहते हैं, सवेरे शाम को, बीच में दो घंटे में, एक घंटे में, एक मिनट इस शरीर से डिटैच हो जाए, तो जो अभ्यास करते रहते हैं वो संकल्पों पर कंट्रोल ले लेते हैं।
अ, कईयों को तो ये नेचुरली अभ्यास हो जाता है जब नए नए आते हैं, परंतु कईयों को बहुत टाइम लग जाता है।
ऐसा है, कई बार भक्ति काल के अंदर लोगों ने अभ्यास किए हुए होते हैं और भक्ति जैसे एकाग्रता से उन्होंने की हुई है, तो ज्ञान मिलते ही उनको सहज हो जाता है।
जी। हम्म, हम्म। जी।
लेकिन भक्ति काल का भी संस्कार इस समय नहीं है और बहुत देहमान में रहे हैं, बहुत इधर उधर की बातें पढ़ी हैं।
ये हमारी आदतें कई प्रकार की विकारों के अंदर लिप्त हो गई हैं। तो अधिक विकारों के संस्कार होने के कारण, देखने के, सुनने के, बोलने के, इसको हम कहते हैं बाह्यमुक्ता के संस्कार।
जी।
जिनके अधिक बाह्यमुक्ता के संस्कार, उनको मेहनत लगती है। और जो पहले से ही कुछ ऐसी भक्ति की हुई है, पूजा पाठ किया है, एकाग्रता का अभ्यास पहले से करके फिर ज्ञान में आए हैं, उनके लिए कभी-कभी बहुत सहज हो जाता है, उनको मेहनत नहीं लगती।
जी।
लेकिन जो बिल्कुल किसी भी बात से ताल्लुक़ नहीं रखते थे, न भक्ति किया है, न एकाग्रता का अभ्यास किया है, न वैराग्य वृत्ति में रहे हैं और ज्ञान मिलता है, तो उनको थोड़ा मेहनत लगती है, थोड़ा समय के बाद वो उस स्थिति को प्राप्त कर सकते
जी। हम्म। मतलब कभी ना कभी तो आपने प्रैक्टिस की ही है।
की है। लेकिन कई बार इस समय, इस जीवन में हम बाह्य मुक्ता में बहुत रहे हैं, इन कर्मेंद्रियों से बहुत गलत कर्म हुए हैं, देह अभिमान में आत्मा रही है, तो इस जीवन के संस्कार भी बहुत इफेक्ट करते हैं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। अ, भाई साहब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि परमात्मा की मदद चाहिए, आशीर्वाद चाहिए, सहयोग चाहिए, शक्ति चाहिए। यह चाहिए चाहिए तो नहीं है। चाहिए शब्द दाता विधाता वरदाता बच्चों के आगे शोभता है। अभी तो विधाता और वरदाता बनकर विश्व की हर आत्मा को कुछ न कुछ दान व वरदान देना है, न कि यह चाहिए यह चाहिए का संकल्प अभी तक करना है। दाता के बच्चे सर्वशक्तियों से संपन्न होते हैं। यही संपन्न स्थिति संपूर्ण स्थिति को समीप लाती है।
क्या है, भक्ति काल के अंदर बहुत से संस्कार मांगने के रहे हैं।
जी।
कभी भी कोई पूजा पाठ कुछ भी हमने आराधना की है तो उसके पीछे कोई ना कोई कामना रही है, और कामना के कारण भगवान से हम प्रार्थना करते रहते हैं, मेरा परिवार सुखी हो, मेरे घर में धन आए, मेरे बच्चे अच्छा पढ़ के आगे बढ़ जाएं।
जी।
तो जो चाहनाएं रहती है ना, चाहनाओं के कारण संकल्प में ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए। भगवान के आगे सदा कृपा आशीर्वाद करो, वरदान दो, दुआएं दो, इस तरह से चाहना की इच्छाएं बनी रहती हैं। लेकिन जब ज्ञान मार्ग में आते हैं और परमात्मा हमें बिना मांगे सब कुछ दे रहा है, उसको हम अपना बनाना सीखें। जब तक हमने उसको अपना नहीं बनाया तब तक हम भरपूर नहीं हो सकते। दाता तो हमको अथाह दे रहा है, उसने तो ज्ञान का अखुट खजाना दिया है, शक्तियों का खजाना दिया है, और उन खजानों को अगर हमने अपनी तरह से मनन करके, चिंतन करके, दान करके अपना बना लिया तो हम भरपूरता का अनुभव करेंगे। फिर हम खुद दाता बन जाएंगे। भगवान से कोई इच्छा नहीं रखेंगे कि मुझे दे।
दाता तो बिना मांगे सब कुछ दे ही रहा है। अब हम फिर से उससे मांगना शुरू करें, माना हमने उसको दिए हुए को अपना नहीं बनाया, तो जो खजाने मिले हैं उसको हम मनन करके, चिंतन करके, दूसरों को सुना करके अपना बना लें। तो अपना बना लेंगे तो मास्टर दाता बन जाएंगे।
तो सब जब परमात्मा को याद करते हैं तो परमात्मा से सर्व शक्तियाँ, सर्वगुण हम प्राप्त करते हैं।
प्राप्त करते हैं, मांगते नहीं हैं।
जी।
विधि है, अगर हमारा कनेक्शन ठीक जुड़ा हुआ है तो मांगने की जरूरत नहीं है, शक्तियाँ अपने आप आएंगी।
जी।
उसको हम ये कहते नहीं तो मुझे शांति की शक्ति दो, पवित्रता की शक्ति दो, सुख दो, दो दो कहना तो ये तो भक्ति का संस्कार हो गया, मांगने वाला।
जी। हम्म, जी।
परमात्मा हमको, बच्चों को कभी भी बाप ये नहीं कहता बच्चे कुछ मांगे, तो मालिक हैं, जो कुछ उसके पास है उसके हम मालिक हैं, तो मांगने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन कनेक्शन ठीक रहे, उतना उसके प्रति रिस्पेक्ट रहे, रिगार्ड रहे, ताकि वो सब कुछ हमें अपने आप देता रहे।
जी। बिल्कुल भाई साहब, परमात्मा कहते हैं कि साधारण आत्माएं और विशेष आत्माओं में अंतर क्या होता है, इस अंतर को जानते हो। विशेष आत्माओं की विशेषता यही प्रत्यक्ष रूप में दिखाई देनी चाहिए, जो सदा अपने को सर्वशक्तियों से संपन्न अनुभव करें। जो गायन है अप्राप्त नहीं कोई वस्तु, वह इस समय जब सर्व शक्तियों से अपने को संपन्न करेंगे तब ही भविष्य में भी सदा सर्व गुणों से भी संपन्न, सर्व पदार्थों से भी संपन्न और संपूर्ण स्टेज को पा सकेंगे।
देवताओं के लिए गाया हुआ है, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु देवताओं के खजाने में।
जी। हाँ जी।
परमात्मा कहते हैं वो जो संपन्न स्टेज है देवताओं की, बनी इसी समय है जब आप बच्चों ने इस समय सर्व गुण और सर्व शक्तियों को अपनाया है, भरपूर बने हैं, इसके रिजल्ट भविष्य में आपके सामने है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो अभी के स्लोगन के अनुसार, अभी की हमारी स्थिति के अनुसार ये स्मृति रहनी चाहिए कि जो पाना था वो पा लिया। कोई भी वस्तु, कोई भी शक्ति परमात्मा की तरफ ऐसे नहीं जो हम बच्चों को न दी गई हो, उसने भरपूर किया है।
जी।
इसलिए आत्माएं जो तृप्त हैं, भरपूर हैं, उनके अंदर से निकलता है कि अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ परमात्मा ने दे दिया।
हम्म हम्म।
इस समय भी कई ब्राह्मण आत्माएं हैं जो परमात्मा के ज्ञान मार्ग में चल रही हैं, अच्छी तरह से श्रीमत का पालन कर रही हैं, वो अपने आप को हर प्रकार से भरपूर अनुभव करती हैं।
जी।
उनके अंदर से निकलता कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ मुझे मिल गया, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु भी इस समय ऐसा अनुभव होता है कि अब कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ परमात्मा ने हमें दिया है।
हम्म। तो सब परमात्मा कहते हैं कि जब अनुभव स्वरूप बन गए तो अनुभव की बातें अविनाशी होती हैं।
सुनी हुई बातें वायुमंडल के प्रभाव के आधार पर प्राप्त हुई बातें व कोई श्रेष्ठ आत्माओं के सुनने के आधार पर उस प्रभाव के अंदर प्राप्त हुई बातें अल्पकाल की हो सकती हैं, लेकिन अपने अनुभव की बातें सदाकाल की अविनाशी होती हैं।
अभी कोई ने मुझे बहुत अच्छी अच्छी बातें सुनाई, अपने अनुभव सुनाए, हमने सुना और हमने सोचा बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात।
जी। हाँ जी।
मैंने उसका अनुभव खुद नहीं किया, मैंने उस आपके अनुभव को, आपके द्वारा बताई हुई पॉइंट्स को खुद मनन चिंतन नहीं किया, तो हम भरपूर तो नहीं होंगे ना।
बिल्कुल।
अगर हमने उसका अनुभव कर लिया तो हम अनुभव की अथॉरिटी बन गए, वो सदा काल के लिए अपना हो गया। सुनी हुई बात तो भूल सकती है। कोई व्यक्ति ने बहुत अच्छा योग कराया, बहुत अच्छी क्लास कराई, बहुत अच्छी अच्छी पॉइंट्स दी और हम खुश हो जाते हैं, हमको बहुत कुछ प्राप्ति हो गई, बहुत कुछ आज खजाना मिल गया।
हम्म।
लेकिन खजाने को समाया अंदर, उसका मनन चिंतन किया, उसको स्वरूप में लाने का अभ्यास किया। कई लोग सुन लेते हैं, खुश हो जाते हैं, वाह वाह करना शुरू कर देते हैं और बाद में दूसरे दिन फिर वैसे के वैसे हो जाते हैं।
हम्म।
तो अल्पकाल के लिए तो हम दूसरे के अनुभव से आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन उसको हम अपना बना करके खुद अनुभवी बन जाएं तो सदा काल के लिए अपना खजाना हो जाएगा।
बिल्कुल यही फ़र्क है कि हम क्यों अपने आप को पूर्णतः उस स्वरूप में नहीं ढाल पाते, क्योंकि हम उसका अनुभव नहीं करते।
अनुभव नहीं करते, मनन चिंतन के लिए समय नहीं देते।
हम्म।
कनरस है, सुनने का रस है, जो सुनाया गया उसको बड़े ध्यान ध्यान से, बहुत भावना से सुन लेते।
जी।
उस पर हम गहराई में जाएं, मनन करें, चिंतन करें, कुछ लिखें और दूसरों को उसके वर्णन करें, तो अनुभव होता जाएगा और वो अनुभव बढ़ जाएगा तो अथॉरिटी बन जाएंगे।
हम्म। जैसे परमात्मा कहते हैं सभी से पावरफुल स्टेज है अपना अनुभव, क्योंकि अनुभवी आत्मा में विल-पावर होती है। अनुभव के विल-पावर से माया की कोई भी पावर का सामना कर सकेंगे। जिसमें विल-पावर होती है वह सहज ही सर्व बातों का, सर्व समस्याओं का सामना भी कर सकते हैं और सर्व आत्माओं को सदा संतुष्ट भी कर सकते हैं। तो सामना करने की शक्ति से सर्व को संतुष्ट करने की शक्ति अपने अनुभव के विल-पावर से सहज प्राप्त हो सकती है।
वास्तव में जो अनुभव की अथॉरिटी बन जाते हैं, क्योंकि अनुभव होता है जब कोई धोखा मिलता है, कोई बहुत आगे बढ़ते बढ़ते कोई चोट लगती है, तो अनुभवी व्यक्ति बन जाता है।
जी।
करने से, बार बार वो कार्य करने से अगर वो निष्फल हो रहा है, फेल हो रहा है, तो उसके अनुभव बढ़ते हैं।
हम्म।
डरना नहीं चाहिए कैसे मेरे सामने हो गया मैं छोड़ दूं।
जी।
कई लोगों के आगे कोई पेपर आ जाता है, माया आ जाती है, घबरा जाते हैं, दिल शिकस्त हो जाते हैं, कहेंगे हमसे तो ये नहीं होगा।
हाँ जी।
परमात्मा कहते हैं बच्चे छोड़ो नहीं। अगर मान लो एक बार कोई ऐसी बातें आई, संगठन में हम जाते हैं, सेवा के क्षेत्र में जाते हैं, तो भिन्न भिन्न संस्कार हैं, भिन्न भिन्न स्वभाव हैं, बहुत सारी बातें आती हैं, लेकिन जो उसका सामना कर लेते हैं वो पार हो जाते हैं और अनुभवी बन जाते हैं।
हम्म। जी। जी।
जो डर जाते हैं वो बैठ जाते हैं, फिर कहेंगे हमारे अंदर हिम्मत नहीं है, वो विल पावर ख़त्म हो जाती है।
हम्म। सही।
इसलिए डरना नहीं चाहिए। सेवा का क्षेत्र अगर हमको कोई मिल रहा है, पेपर आएंगे, उनको पहले से कहना आह्वान करना चाहिए, आएंगे हम पार हो जाएंगे।
हाँ जी। जी। हम्म।
तो जो विल पावर वाली आत्मा है वो अनुभवी बनती जाती है और अनुभव की अथॉरिटी विल पावर को बढ़ा देती है।
बिल्कुल, और विल पावर से जैसे सामना करने की शक्ति और जी।
माया को सामना कर सकते, कोई भी बात आएगी पार हो जाएंगे।
और सब संतुष्ट भी रहेंगे। तो सब आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि विजयी अर्थात स्वप्न में भी संकल्प रूप में हार ना हो। जब स्वप्न में हार नहीं होगी, प्रैक्टिकल जीवन में तो होगी नहीं ना। ऐसे हर संकल्प, हर बोल, हर कर्म विजयी हो, अर्थात हार का नाम निशान नहीं। ऐसे संपूर्ण निशानी को एक सेकंड में अपना निशाना बना सकते हो। जैसे जिस्मानी मिलिट्री वाले एक सेकंड में अगर निशाना नहीं बना सकते तो हार खा लेते। निशाना ठीक होता है तो विजयी बन जाते हैं। ऐसे अपने बुद्धि को इस निशाने पर एक सेकंड में ठीक टिका सकते हो।
इसके लिए कल्प कल्प की मैं विजयी आत्मा हूँ, इस स्वमान को बार बार रिवाइज करना होगा, क्योंकि माया बहुत वैरायटी रूप में आती है।
जी।
अगर हम उसको थोड़ा भी समय देते हैं, उस पर चिंतन कर लेते हैं और उसके प्रश्नों में उलझ जाते हैं, ऐसा हो गया मेरे साथ, ऐसा हो गया इसके साथ, ऐसा हो गया, तो उसी प्रकार के चिंतन के आधार से हमारे स्वप्न बन जाते हैं।
जी।
जो हम सोचते हैं वही हमारे को रात को सोने में दिखाई देता है।
जी।
परमात्मा कहता है स्वप्न में भी माया का वार न हो, कोई विकारी संकल्प न उठे।
जी।
उसके लिए आवश्यकता है दिन की दिनचर्या में हम अपने मन को बहुत सकारात्मक चिंतन में रखें, इसको खूब बिजी करें।
जी।
इधर उधर की कोई बातें व्यर्थ सुनाता है, कहीं दिखाई देती हैं, उस पर चिंतन न चले।
जी।
अगर हमारा कहीं भी चिंतन चल गया, मान लो आज कोई ऐसा दृश्य हमने कंप्यूटर में, मोबाइल में देख लिया, या कोई पुस्तक में पढ़ लिया, और उस पर हमने कुछ चिंतन कर लिया, तो चिंतन के आधार से स्वप्न बन जाएंगे।
हाँ जी। हाँ जी। बिल्कुल।
इसलिए आवश्यकता है कि हम ऐसी चीज़ें न देखें, न सुने, न कोई सुनाए तो उस पर ध्यान दें।
जी।
अगर हमारा ध्यान नहीं है तो हमारे स्वप्न शुद्ध हो सकते हैं, पवित्र हो सकते हैं। जिसने अपने मन बुद्धि को खूब बिजी किया है ज्ञान और योग में, क्लासेज में, अच्छे अच्छे चिंतन में, उनके स्वप्न परिवर्तित हो जाते हैं।
बिल्कुल।
मेरा एक अनुभव बहुत अच्छा रहा है।
जी।
मैं जब शुरू में बाबा के साथ मुरली लिखता था, बाबा के महावाक्य जब चलते थे, रात को सात बजे शुरू होते थे और करीब दस घंटा बारह घंटा कंटिन्यू बाबा एक एक बच्चे से बात करते थे, तो मैं रात भर बैठ कर के लिखता रहता था, मैं भी नहीं उठता था क्योंकि वहाँ से ही लिखते थे सब, और फिर उसको टाइप करते थे जाके।
जी। हाँ जी।
तो एक ऐसा संस्कार जैसे बन गया। कई बार स्वप्न भी ऐसे आने लगे कि बाबा बोल रहा और मैं लिख रहा हूँ, स्वप्नों में परिवर्तन आ गया।
हम्म। जी।
तो अगर कोई कार्य बहुत दिल से, रुचि से किया जाता है और उसमें बार बार ध्यान जाता है तो स्वप्न परिवर्तन होते हैं। नहीं तो संस्कार के आधार से, पिछले कर्मों के आधार से, वर्तमान दृश्यों के आधार से स्वप्न बहुत प्रभावित होते हैं।
हम्म। और तभी हम कहेंगे कि हम संपूर्ण विजयी हुए हैं।
तो विजयी तो तभी बन सकते हैं जब हम खूब अपने आप को ज्ञान योग में मस्त करें।
बहुत सुंदर। तो सब परमात्मा कहते हैं कि इसलिए जैसे निरंतर याद में रहना है, वैसे निरंतर विजयी बनो। ऐसी चेकिंग करो कि आज सारे दिन में संकल्प, वचन, कर्म, संबंध, संपर्क, स्नेह, सहयोग और सेवा में विजयी कहाँ तक बने। अगर बहुत समय से सदा के विजयी, हर कदम के विजयी, हर संकल्प के विजयी रहेंगे, तब ही विजयमाला में समीप के मणके बन सकेंगे।
वास्तव में ये हमारी संपूर्ण purity के लिए टेंशन देने वाली बातें हैं।
हाँ जी। जी।
संकल्प है, बोल है, हमारे जो भी विचार चल रहे हैं उन सब पर पहरा चाहिए, अटेंशन चाहिए।
हम्म, हम्म।
लेकिन कई प्रकार की ऐसी आदतें, मान लो आज कोई की खाने पीने की ऐसी आदतें हैं, कोई ऐसे तेज़ गरम मसाले, मिर्ची, बहुत ऐसे उत्तेजित करने वाले पदार्थों का सेवन करते हैं, कुछ ऐसा अध्ययन करते हैं, ऐसे संग में जाते हैं और कहें हम विजय माला में आ जाएंगे, विजयी बन जाएंगे, तो उनको मेहनत है उसमें।
जी।
परमात्मा कहते हैं अगर विजयी बनना है इन विकारों से, इन बुराइयों से, इन संकल्प विकल्पों से, तो आपको हर प्रकार की परहेज जरूरी है।
बहुत।
जितना जो परहेज से चलता है वो सेफ हो जाता है, और परहेज थोड़ी भी अगर कहीं डाउन की तो उसके आगे बहुत पेपर आते हैं, उसको युद्ध करनी पड़ती है।
हम्म। बिल्कुल।
परमात्मा चाहते हैं मेरे बच्चे इस युद्ध से मुक्त हो जाएं।
हम्म।
योद्धे नहीं हैं, योगी हैं।
जैसे कहते हैं कि सावधानी हटती है तो दुर्घटना घट जाती है।
हाँ, तो आवश्यकता है कि हम योद्धे के रूप में सदा लड़ते ही न रहें।
जी।
ये विकार आया उसको मारा, ये ये हमारे सामने आया इसको ख़त्म किया, फिर हम विजयी बने।
हम्म।
परमात्मा चाहते हैं मेरे बच्चे योगी बच्चे हैं और ये बहुत सहज विजयी बन जाए।
इन विकारों पर विजय हो। स्थूल में कोई हथियार नहीं है और कोई चीज़ पर विजय नहीं है, लेकिन हमारे निजी जो संस्कार हैं नेगेटिव, उन पर हमारी विजय हो जाए।
जी। तो सब परमात्मा कहते हैं कि नैन रूहानियत का अनुभव कराएं, चलन परमात्मा के चरित्रों का साक्षात्कार कराए, मस्तक मस्तक मणि का साक्षात्कार कराए। यह अव्यक्ति सूरत दिव्य अलौकिक स्थिति का प्रत्यक्ष रूप दिखाए। आपकी अलौकिक वृत्ति कोई भी तमोगुणी वृत्ति वाले को अपने सतोगुणी वृत्ति की स्मृति दिलाए। इसको कहा जाता है परिवर्तन व इसको ही सर्विसेबल कहा जाता है।
अब इसके लिए फुल अटेंशन, ऐसी सर्विस जो हमारे मस्तक से, हमारे नयनों से, हमारे वाइब्रेशन से लोगों को अनुभव हो कि ये आत्माएं बिल्कुल प्योर हैं, शुद्ध हैं, पवित्र हैं, इनका कोई भी इधर उधर का संकल्प नहीं चलता।
जी। जी। जी।
तो जब हम ऐसी स्थिति में रहते हैं तो हम अपने द्वारा परमात्मा का साक्षात्कार करा सकते हैं, अनुभव करा सकते हैं।
हम्म।
तो परमात्मा हम सब बच्चों से आस रखते हैं, ऐसा अटेंशन रखो कि नैनों से रूहानियत दिखाई दे, मस्तक से चमकती हुई मणि आत्मा दिखाई दे और आपका चेहरा भी रूहानियत से संपन्न हो, तब लोगों को आपके द्वारा परमात्मा का अनुभव होगा। यही सर्विसेबल की स्टेज है।
तो सब परमात्मा कहते हैं कि जो सभी बातों में फुल है वो फेल नहीं होते हैं। फुल में फ्लो नहीं होता है, इसलिए फेल नहीं होते हैं। न फेल होते हैं न कोई व्यर्थ बातें फील करते हैं। थोड़ी-थोड़ी बातें फील करते हो ना, जो फुल होगा वह व्यर्थ बातों को फील नहीं करेंगे, न फेल होंगे।
संगठन में कई बातें ऐसी आती हैं जो आवश्यक नहीं होती और कई लोग बड़े सेंसिटिव होते हैं, फट से फील हो, फीलिंग में आ जाते हैं, इसने ऐसा क्यों किया, इसने ऐसा क्यों बोला।
जी।
परमात्मा कहता है जो ज्ञान से, गुणों से, सब शक्तियों से फुल हैं, वो कैसी भी बातें होंगी उनको बहुत हल्के रूप में लेंगे और डोंट केयर करेंगे, उसको फील करके अपनी मूड को ख़राब नहीं करेंगे।
जी। जी।
इसने ऐसा क्यों किया, उसने किया वो जाने, उसका हिसाब बनता है।
हम्म। हम्म।
मैं उसको फील करके फीलिंग में ना आ जाऊं। अगर मैं फुल हूँ तो मुझे फीलिंग नहीं आएगी।
बिल्कुल। बिल्कुल, और इसीलिए परमात्मा एंड में ये कहते हैं कि जैसे दूसरों के संस्कारों को साक्षी होकर देखते हो, वैसे अपने तमोप्रधान स्टेज के संस्कारों को भी साक्षी हो देखना, ऐसे समाप्त कर देना, स्वाहा हो गया ऐसे समझने से ही सदा सफलता को पाते रहेंगे। तो भाई साहब, आज हमने कैसे हम हर परिस्थिति में विजयी बने उसकी भिन्न-भिन्न युक्तियों को आपके द्वारा समझा। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि सबसे बड़ी पावर है अनुभव की विल-पावर। यही विल-पावर हमें माया का सामना करने की शक्ति देती है और तभी ही हम सभी को संतुष्ट कर सकते हैं।
आज परमात्मा ने बताया कि यदि हम विजय माला में आना चाहते हैं तो उसके लिए हमें हर कदम, हर संकल्प में विजयी बनना पड़ेगा। परमात्मा ने हमें ये भी बताया कि यदि हम फुल बनते हैं तो हम किसी बात में फेल नहीं होंगे, हमें कोई भी फ्लो नहीं होगा और हम किसी भी बात को फील नहीं कर सकेंगे। यदि आपके मन में आज के एपिसोड से संबंधित कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त मुरली के साथ आपके समक्ष फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। Omshanti.
मुख्य सार, संपन्न और संपूर्ण स्टेज को पाने के लिए इस समय सर्व शक्तियों से अपने को संपन्न करने से ही भविष्य में सर्व गुणों से, सर्व पदार्थों से संपन्न और संपूर्ण बन सकेंगे। सबसे पावरफुल स्टेज है अपना अनुभव, क्योंकि अनुभवी आत्मा में विल-पावर होने से माया का सामना कर सकेंगे। सर्व को संतुष्ट करने के लिए सामना करने की शक्ति से सर्व को संतुष्ट करने की शक्ति अपने अनुभव के विल-पावर से सहज प्राप्त हो जाती है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G.